Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, ले आई हूं आप लोगों के लिए एक और comment charcha का वीडियो। ये मेरी एक ऐसी सीरीज़ है जिसमें मैं आप लोगों के भेजे गए कमेंट्स को पिक करती हूं, उसमें जो भी आपने सवाल मुझसे पूछा होता है उसका मैं आपको जवाब देती हूं। तो पिछली जो मेरी वीडियो थी comment charcha की, उससे मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ पे पिक किए हुए हैं जिनका मैं आज की वीडियो में रिप्लाई करने वाली हूँ। अगर आप भी मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कॉमेंट सेक्शन में जाके अपना सवाल आप मुझे दे सकते हैं। और नेक्स्ट जो भी वीडियो आएगी comment charcha की, जो कि हर फ्राइडे को आती है, तो उसमें मैं उसका जवाब दे दूंगी। आइए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। और हाँ, पिछली comment charcha की वीडियो में कुछ ऐसे सवाल भी थे जो कि काफ़ी बड़े-बड़े लोगों ने लिखे हुए थे, तो मैं आपको बोलना चाहूँगी कि अपनी बात आप थोड़ी छोटी करके, थोड़ा कम शब्दों में आप अपनी प्रॉब्लम बताएंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन पढ़ने में ही नहीं तो काफ़ी सारा समय चला जाता है। अब आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पसंद आए मेरी वीडियो तो लाइक करना और सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो। फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, गर्ल को कौन से बॉडी पार्ट की वैक्स करवानी चाहिए जहां पे भी उन्हें ज़रूरत महसूस हो। होने को तो हर बॉडी पार्ट की आजकल वैक्स होती है, जैसे कि हैंड्स पे, लेग्स पे, लेग पे हाफ में, फुल में, स्टमक पे, बैक पे, फेस पे, प्राइवेट एरिया में भी, बिकिनी वैक्स एंड बम्स वाले एरिया में भी, तो हर जगह वैक्स होती है, फुल बॉडी वैक्स भी होती है। तो इट ऑल डिपेंड्स कि आपको कहाँ पे करानी है और उस एरिया में आप पेन झेलने के लिए थोड़ा सा रेडी हो या नहीं, क्योंकि शुरू शुरू में जिस एरिया पे आप वैक्स करा रहे हो उसमें काफ़ी दर्द होता है, धीरे धीरे करके आपको आदत लग जाती है, तो शुरू शुरू में काफ़ी दर्द होता है। तो अगर आप रेडी हैं तो आप किसी भी एरिया की वैक्स करा सकते हैं। नेक्स्ट कॉमेंट है कि अगर किसी female को पीरियड नहीं होता, मतलब उसे कभी हुए ही नहीं है, तो क्या फिर भी वो शादी के बाद प्रेग्नेंट हो सकती है या नहीं? डेफिनेटली प्रेगनेंसी नहीं होगी, क्योंकि प्रेगनेंसी का जो प्रोसेस है उसका सबसे पहला स्टेप्स ही है पीरियड्स का होना। पीरियड्स और कुछ भी नहीं है, ये हमारी बॉडी का एक ऐसा प्रोसेस है जो कि हर महीने होता है, जिसमें हमारा जो शरीर है, हमारा जो यूट्रस है, बच्चेदानी है, वो खुद को तैयार करती है बच्चे को कैरी करने के लिए। तो अगर वो इनिशियली स्टार्ट ही नहीं होगा प्रोसेस, वो झिल्ली जो एक बनती है बच्चे को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो बनाना आपकी बॉडी शुरू ही नहीं करती, पीरियड्स वाला प्रोसेस ही आपकी बॉडी में नहीं होता, तो प्रेगनेंसी कैसे हो सकती है? तो ऐसा नहीं पॉसिबल है कि पीरियड्स किसी के नहीं आते हों और लेकिन वो प्रेग्नेंट हो जाए, ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट कमेंट है, एक लड़का है जिसे मैं पसंद करती हूँ, वो भी मुझे पसंद करता है, सिक्स ईयर हो गए हैं लेकिन अभी तक हम एक दूसरे से बात नहीं हो पा रही हैं, क्या करें मैम प्लीज़ बताएं, कैसे अपने दिल की बात उसे कहूँ। छः साल हो गए और अभी तक आप कोई ऐसा मौका ही नहीं जुटा पाए उससे बात करने का और अपने दिल की बात कहने का।
ये तो आपने बहुत मतलब बहुत ज़्यादा टाइम बिता दिया, छः साल बहुत ज़्यादा होते हैं। तो मैं आपको बोलूँगी कि अब ज़्यादा डिले ना करें और उनसे बात करना शुरू करें। बात अगर आप डायरेक्ट अपने दिल की बात, प्यार का इजहार नहीं करना है, दैट्स टोटली फाइन। आप नॉर्मल बात करना शुरू करो ना, नॉर्मल फ्रेंडली वे में बात करना शुरू करो और फ्रेंडली वे में ये जानने की कोशिश करो कि वो भी आप में इंटरेस्टेड है या नहीं है, वो किसी को डेट कर रहे हैं या नहीं है। उनसे डेट के लिए आप पूछ सकते हैं कि मेरे साथ मूवी देखने चलोगे या कॉफ़ी डेट पर चलोगे। इस तरीके से आप शुरुआत कर सकते हैं। बाकी तो धीरे धीरे करके जिस तरीके का आपको रिस्पॉन्स मिले उस हिसाब से आप बात को आगे बढ़ा सकते हो। नेक्स्ट कमेंट है, क्या मैम वजाइना को किस करने से हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है क्या? जी हाँ, हो सकती है। डिपेंड्स अपॉन कि आप किस गर्ल के साथ ये कर रहे हो। अगर उस गर्ल को कोई ऐसी प्रॉब्लम है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन या डिसीज़ है उसे, जो कि वो ट्रांसफ़र कर सकती है आपको। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि सिर्फ सेक्स करने से, प्रॉपर सेक्स करने से ही ऐसे इन्फेक्शन या डिसीज़ ट्रांसफ़र होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप ओरल सेक्स भी करते हो या एनल सेक्स करते हो तो ऐसे में भी किसी इन्फेक्टेड पर्सन से आपको वो ट्रांसफ़र हो सकता है। और यहाँ पे मैं सिर्फ एच आई वी या एड्स की बात नहीं कर रही हूँ, बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शन होते हैं जो सेक्सुअली ट्रांसमिट हो जाते हैं, जैसे कि हर्पीज़, गोनोरिया और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं ऐसी जो कि एक पार्टनर से दूसरे पार्टनर को लग सकते हैं। अगर आप ओरल देते हैं तो यहाँ मुंह के आसपास आपके ब्लिस्टर्स एंड इन्फेक्शंस वगैरह हो सकते हैं, जो कि काफ़ी लोगों में देखे भी गए हैं। इसके अलावा नॉर्मली भी अगर वो लड़की साफ़ सफाई नहीं मेंटेन करती है, हाइजीन नहीं मेंटेन करती है, तो भी आपको इन्फेक्शन लग सकता है। और ये बहुत ज़्यादा बड़ा मैं नहीं कह रही कि लगेगा, लेकिन नॉर्मल हाइजीन ना फॉलो करने से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है इसीलिए कि आपका सेक्सुअल पार्टनर का हिस्ट्री आपको पता हो, वो अभी कितने लोगों के साथ सेक्सुअली एक्टिव है ये आपको पता हो। ऐसे ही आप किसी के साथ भी जाके सेक्सुअल एक्टिविटी ना करें। बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन भी आ रहा था कि पेड सेक्स करना चाहिए या नहीं, जैसे कि आप शादी नहीं करना चाहते, अभी शादी नहीं हुई है तो ऐसे में पेड सेक्स करें या नहीं करें। बहुत जल्दी मेरी इस पर भी वीडियो आने वाली है, उसमें मैं डिटेल में आपको इसके बारे में बता दूंगी। फिलहाल आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवानी मैम मेरा एक सवाल है कि मॉर्निंग में गर्ल्स का भी खड़ा होता है क्या? गर्ल्स का खड़ा क्या होगा? मतलब बॉयज़ के पास ऐसी चीज़ है जो खड़ी हो सकती है, उनका पीनिस, गर्ल्स के पास वो नहीं है। आपको पता है ना, गर्ल्स प्राइवेट पार्ट डिफरेंट होता है बॉयज़ से, और उनका ऐसा कोई चीज़ उनके पास नहीं है कि वो खड़ी हो सके एंड उनको ऐसा कोई इरेक्शन वगैरह आ सके। जब गर्ल्स का मन करता है तो बस करता है अंदर से, और उनकी जो वजाइना होती है उसमें थोड़ी सी वेटनेस जैसी आ जाती है, थोड़ा मतलब गीलापन सा वहाँ आ जाता है। अदरवाइज़ ऐसा कुछ खड़ा वड़ा नहीं होता है, ना उनके पास ऐसी कोई चीज़ है जो कि वो खड़ी हो पाए। जहाँ तक बात रही कि मॉर्निंग में ऐसा कुछ फील करना, या फिर बहुत सारे लोगों ने ये भी मुझसे सवाल आया था, पूछा था कि नाइट फॉल गर्ल्स को होता है या नहीं। तो जनरली गर्ल्स को नाइट फॉल की प्रॉब्लम या मॉर्निंग में ऐसा कुछ करने का मन करना, ये सब नहीं होता है, क्योंकि गर्ल्स का बहुत इतना ईजीली लड़कों जैसे मन नहीं बनता है ये सब करने का। इस पर मेरी एक वीडियो मैंने बनाई थी थड़की हस्बैंड टाइप्स उसका मैंने टाइटल रखा था और उसमें मैंने बहुत अच्छे से समझाया था कि कैसे लड़कों की बॉडी और लड़कियों की बॉडी अलग अलग काम करती है। लड़कों को बहुत जल्दी इजीली उनका मन बन जाता है, उनको इरेक्शन आ जाता है, लेकिन लड़कियों का वही मूड बनने में टाइम लगता है। एक टाइम पे बैठ के अगर हस्बैंड वाइफ दोनों मिल के कोई ऐसी चीज़ देख रहे हो, कोई सेंशुअल चीज़ देख रहे हो, तो हो सकता है हस्बैंड का बहुत जल्दी मन बन जाए, वहीं वाइफ पूरा उस सीन के गो थ्रू हो जाए फिर भी उसका मन ना करे। लड़कियों में थोड़ा डिफरेंट वर्क करता है। वहीं अगर एक बार किसी लड़की का मन बन गया तो वो बहुत लंबे टाइम तक उस मूड को कैरी कर सकती है। लड़कों को बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है, उनकी टाइमिंग जो है वो लड़कियों के कंपैरेटिवली कम होती है। वहीं जनरली लड़कियों की टाइमिंग ज़्यादा होती है और उनको मल्टीपल ऑर्गेज़म भी हो सकते हैं। मतलब एक बार में लड़की मल्टीपल टाइम्स ऑर्गेज़म फील कर सकती है। एक बार उसका ऑर्गेज़म हो गया, डिस्चार्ज हो गया, उसके बाद भी वो उतनी ही हाई रहती है दोबारा के लिए भी। वहीं एक लड़के को डिस्चार्ज के बाद थोड़ा सा टाइम लगे दोबारा से उस मूड में आने में या दोबारा इरेक्शन होने में। So girls body and boys की बॉडी बहुत डिफरेंट वर्क करती है। आई होप मैं क्लियर कर पाई हूँ। बाकी ऐसे ही आप सवाल पूछते रहो, इस तरीके की हम जितनी और बातें करेंगे उतनी ही ज़्यादा अवेयरनेस आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है, मैं पूरा तो नहीं रीड करूँगी, आप यहाँ पढ़ लो स्क्रीन पे। और इसका आंसर मैं ये देना चाहूँगी कि अगर बॉय का डिस्चार्ज एक गर्ल के हैंड में लग जाता है, उसके बाद उसने धो लिया तो वो धुल गया, उस पर जो भी कुछ लगा हुआ होगा, स्पर्म है या डिस्चार्ज है, वो निकल जाता है। ऐसे में फिर से आप अपने वजाइना को अगर टच करते हो या अपने आप को मैस्टरबेट करते हो या अपने आप को वॉश करते हो तो ऐसे में चांसेस इतने नहीं होते प्रेगनेंसी के। लेकिन अगर आपके हाथ में लगा ही हुआ है, प्रॉपर अच्छा खासा डिस्चार्ज आपके हाथ में लगा हुआ है, तब अगर आप उसको इंसर्ट करते हो अपने वजाइना के अंदर, तब शायद थोड़े बहुत चांसेस हो पाए प्रेगनेंसी के, बिकॉज डिस्चार्ज में ही स्पर्म होते हैं और स्पर्म का ही वजाना के अंदर जाके, यूट्रस के अंदर जाके एग से मीटअप होना होता है प्रेगनेंसी के लिए। जहाँ तक इन दोनों का मीटअप नहीं होगा प्रेगनेंसी नहीं होगी। अगर मीटअप की पॉसिबिलिटी हो जाती है कि नहीं थोड़ा बहुत चला गया होगा, नहीं अच्छे से वॉश तो नहीं किया था, हाथ में था उसी से ही वजाना टच किया है या उसमें फिंगर इंसर्ट किया है तो चला गया होगा, मतलब ऐसी अगर पॉसिबिलिटीज़ होंगी अगर ऐसा होने की, डिस्चार्ज का अंदर जाने की, तो प्रेगनेंसी हो सकती है। पॉसिबिलिटी जहाँ पे जितनी कम है वहाँ भी प्रेगनेंसी के चांसेस उतने ही कम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लिटरस एंड जी स्पॉट के बारे में, इसके स्टिमुलेशन के बारे में, क्या इससे फिजिकल इंटीमेसी के दौरान female को ऑर्गेज्म होता है? जी हाँ, इसी से ही होता है एंड हर लड़की का होता ही है ये पार्ट, जस्ट बिकॉज कि उसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करने की ज़रूरत होती है। किसी को बाहर क्लिटरस पे स्टिमुलेशन ज़्यादा पसंद है तो किसी को पेनिट्रेशन के दौरान जी स्पॉट को स्टिमुलेशन करना पसंद है। वैसे तो ये एक पूरा एक ही पार्ट होता है, इसका छोटा सा पार्ट जिसे क्लिटरस कहते हैं वो ऊपर दिखता है, वहीं ये बॉडी के अंदर जाके कहीं जी स्पॉट कहीं होता है। तो ये एक ही पार्ट है जिसे स्टिमुलेशन की ज़रूरत होती है और जिसके स्टिमुलेशन से female को ऑर्गेज़म या सेटिस्फैक्शन फील होता है। सो इट ऑल डिपेंड्स. और कभी-कभी तो मूड पे भी डिपेंड होता है कि कभी-कभी किसी गर्ल का मन हो सिर्फ फोर प्ले करने का या सिर्फ इस तरीके के स्टिमुलेशन का, या कभी-कभी मन होता है कि पेनिट्रेटिव, अ, जी स्पॉट को आप स्टिमुलेट करो। तो इट ऑल डिपेंड्स कि उस समय मूड किस तरीके का है और हर female का ये डिफरेंट भी हो सकता है कि उसको किस चीज़ में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यही थे कुछ क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की वीडियो के लिए पिक करे थे। और इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चंस ऐसे थे जो कि बहुत अच्छे थे लेकिन काफ़ी बड़ा-बड़ा लिखा हुआ था उसमें, और आप समझिए थोड़ा सा इट्स नॉट पॉसिबल कि मैं इस तरीके की comment charcha की वीडियो बनाऊं और उसमें सिर्फ एक डेढ़ मिनट मुझे लग जाए और सिर्फ क्वेश्चन पढ़ने में ही। तो आप थोड़ा सा छोटा करके अपनी प्रॉब्लम को लिखेंगे, कॉम्पैक्ट करके, तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। सो, आज की वीडियो में आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। अगर अभी तक आपको मेरे थ्रू अपने सवाल का जवाब नहीं मिला है तो इस वीडियो के नीचे आप उसे लिख दीजिएगा। और एक और बात कि क्वेश्चन पूछते टाइम थोड़ा सा आप वर्ड्स कैसे चूज़ करें उसका ध्यान रखा करिए। एक सेम बात को स्पेशली जब हम किसी, अ, सेक्सुअल चीज़ की बात कर रहे होते हैं तो उसको एक सोफिस्टिकेशन के वे में भी पूछा जा सकता है, करा जा सकता है, और उसे थोड़ा वल्गर भी ईजीली बनाया जा सकता है कुछ वल्गर वर्ड यूज़ करके। तो जिस लैंग्वेज में मैं आपसे बात करती हूँ, अ, जिस लैंग्वेज में, जिस तरीके से मेरा तरीका है बात करने का, आप उसी तरीके से अगर मुझसे सवाल पूछेंगे तो शायद वो मुझ तक पहुँचेगा भी और मैं उसका आंसर भी दे पाऊँगी। अगर वही सेम बात आप वल्गर वर्ड्स का यूज़ करके पूछेंगे तो पहली बात तो वो कमेंट सेक्शन में आ ही नहीं पाएगा, वो यूट्यूब जो है वो अपने आप डिलीट कर देता है या रिव्यू में डाल देता है, मेरे तक कमेंट वो नहीं आता है और मेरे तक कमेंट आएगा ही नहीं तो मैं जवाब कैसे दूंगी। और कभी-कभी अगर आ भी जाता है, आपने थोड़ा, अ, लेटर्स का हेर फेर कर दिया, मेरे पास आ भी जाएगा तो मैं उसे पिक नहीं कर पाऊंगी फिर अगर ऐसे वर्ड आपने यूज़ करे तो। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, हमें सेक्सुअल एजुकेशन को और इस डिस्कशन को एक साफ़ सुथरी भाषा में और एक मतलब जानने के लिए, नॉलेज के लिए इस तरीके से बनाना है। मेरी वीडियोस में कभी भी आपको वल्गैरिटी वगैरह नहीं मिलेगी। मेरी सारी वीडियोस में एक इन्फॉर्मेशन देने के तरीके से या नॉलेज देने के तरीके से ही बनाती हूँ। एंड आज की वीडियो के लिए इतना ही। मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। बने रहिए मेरे चैनल पे, सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक भी कर दिया करो। Bye bye, take care.